Hello students, आज इस वीडियो में हम chapter 2 fractions and decimals exercise 2.1 से question number 1 solve करेंगे question number 1 देखिए, दिया गए solve, first part देखिए दिया गए 2-3 upon 5, था हमने 2-3 upon 5 को solve करना तो देखिए इसे कैसे solve करेंगे, अब देखिए, ये 2 है, 2 को मैं कैसे लिख सकती हूँ, देखिए, 2 को मैं 2 upon 1 इस तरह से भी लिख सकती हूँ, देखिए, जिस number के upon में कुछ ना दिया गए हो, यानि उसके upon में क्या है, 1 तो 2 को मैं कैसे लिख सकती हूँ, 2 upon 1, फिर minus 3 upon 5 ये ऐसी लिखा, अब देखिए, यहाँ denominator में 1 है और यहाँ denominator में 5 है, तो हम 1 और 5 का LCM निकालेंगे, अब देखिए, 1 और 5 का LCM क्या होता है, 5 अगर 1 और 8 का LCM निकालतेंगे तो उसका LCM 8 आता, 1 और 9 का LCM निकालतेंगे तो उसका LCM 9 आता, तो 1 और 5 का LCM क्या है, 5 तो यहां पर लिख लीजिए कि LCM of 1 and 5 is equal to 5 कि 1 और 5 का LCM क्या है? 5 आया है तो 1 और 5 का LCM क्या है? 5 तो यहां पॉन में क्या जाएगा? 5 अब देखिए यहां denominator में क्या है 1? तो 1 से हम इस 5 को डिवाइड करेंगे तो 1 से 5 को डिवाइड करेंगे क्या आएगा? 5 और 5 से यह numerator में जो 2 है उसे multiply कर देंगे 5 से 2 को multiply करेंगे क्या आएगा? 5 तू जा 10 फिर minus का sign अब यहां denominator में 5 है तो 5 से इस 5 को डिवाइड करेंगे तो 1 से 3 को multiply करेंगे क्या आएगा? 3 आएगा अब 10 में से 3 माइनस करा क्या आया? 7 और अपोन में क्या है? 5 अब देखिए क्या है? 7 अपोन 5 अब देखिए यहां पर जो यह 7 है यह numerator है और 5 जो है denominator में है तो देखिए mixed fraction में कैसे लिखेंगे? 7 को 5 से डिवाइड करेंगे तो देखिए हाँ 7 को 5 से डिवाइड करेंगे 5 बंसा 5 7 में से 5 माइनस करें क्या आया? 2 तो अब इसे mixed fraction में हम कैसे लिखेंगे? देखिए इसे लिखेंगे हम 1 and 2 अपोन 5 कैसे लिखेंगे से mix fraction में 1 and 2 upon 5 तो solve करने पर क्या आया 1 and 2 upon 5 अब second part देखें दिया गया है 4 plus 7 upon 8 अब हमें इसे solve करना है तो देखें सबसे पहले मैं 4 को कैसे लिख सकती हूँ फोर को मैं लिख सकती हूँ 4 upon 1 जिस नंबर के अपॉन में कुछ ना दिया हो यानि उसके अपॉन में क्या होता है 1 तो 4 को मैं लिख सकती हूँ 4 upon 1 फिर plus 7 upon 8 अब देखें यहाँ denominator में 1 है और यहाँ कैंफ में 8 तो अब हम 1 का धिक धन उर्यक का एलसेम चिएं यहाँ अनमे 0 को सेब निकालेंगे 1 को डिवाइड करेगे 3 अब जो डिवाइड होने पर 8 तो इस video में 8 उसे multiply करेंगे, 8 को 4 से multiply करेंगे क्या आएगा, 8 forza 32 फिर plus का sign, अब यहाँ denominator में 8 है, 8 को 8 से divide करेंगे क्या आएगा, 8 बंजा 8, 1 पे divide हो रहा है 1 से 7 को multiply करेंगे क्या आएगा, 7 बंजा 7 अब 32 में 7 प्लस करेंगे क्या आएगा, 39 अब ओन में क्या है, 8 अब देखें, यहाँ पर भी यह improper fraction है, क्योंकि numerator देखें, 39 है और denominator में क्या है, 8, तो numerator denominator से बड़ा है, तो यह improper fraction है तो इसे mixed fraction में लिखेंगे, कैसे लिखेंगे 39 को 8 से divide करेंगे तो देखें, 39 को 8 से divide करेंगे तो कितने पर divide होगा 8 forza, 32, 9 में से 2 माइनस करें, क्या आया, 7 तो इसे mixed fraction में अब हम कैसे लिखेंगे 4 and 7 upon 8 तो solve करने पर क्या आया 4 and 7 upon 8 अब थर्ड पार्ट देखें, दिया गया है 3 upon 5 plus 2 upon 7 अब हमें इसे solve करना है, तो देखें, यहाँ denominator में क्या है 5, और यहाँ denominator में क्या है 7, तो हम 5 for 7 का LCM निकालेंगे तो अब देखें, 5 for 7 का LCM निकालना है, तो कैसे निकालेंगे देखें, LCM हम ऐसे निकालते हैं हम वो छोटे से छोटा नंबर देखते हैं जिनसे यह दोनों नंबर्स जहें दिवाइड हो जाएं, पर देखें, 1 के अलावा कोई ऐसा नंबर नहीं है, जिससे यह दोनों नंबर्स दिवाइड हो जाएं, अगर मैं 5 देखूं, देखें, 5 से सिरफ 5 दिवाइड होगा, 7 नहीं दिवाइड होगा 7 देखूं, तो 7 से 7 दिवाइड होगा पर 5 नहीं डिवाइड होगा, तो ऐसा कोई number नहीं है, 1 जिससे ये दोनों numbers डिवाइड हो जाएएगे, तो अब इनका lcm कैसे निकालेंगे, हम क्या करेंगे, 5 और 7 को multiply करेंगे, तो देखें, 5 और 7 को multiply करेंगे, क्या आएगा, 5 7 सा 35 आया, तो यानि 5 और 7 का lcm क्या आया, 35 तो यहां पर लिख लिए कि LCM of 5 and 7 is equal to 35 कि 5 और 7 का LCM क्या है 35 तो इन दोनों का LCM 35 आया है तो यहां पॉन में हम 35 लिखते हैं कि अब देखें यहां डिनोमिनेटर में 5 है तो 5 से 35 को मुल्टिप्लाई करेंगे कितने पर डिवाइड हो रहा है 5 7 जा 35 7 पर डिवाइड हो रहा ह अब 7 सेन झूनीयटर में जो 3 है उसे मुल्टिप्लाइ करेंगे 7 से 3 को मुल्टिप्लाई करेंगे क्या आएगा 3 721 फिर प्लस का साइन अब 35 को यह जो डिनोमिनेटर में 7 इससे डिवाइड करेंगे तो देखे, 7 से 35 को डिवाइड करेंगे, कितने पर डिवाइड हो रहा है, 7, 5 जा 35, 5 पर डिवाइड हो रहा है, अब 5 को, ये numerator में जो 2 आया, उससे मल्टिप्लाई करेंगे, तो 5 से 2 को मल्टिप्लाई करेंगे, क्या आएगा, 5, 2 जा 10, अब 21 प्लस 10, 21 में 10 को एड करेंगे, कितना आया, 31 और अपोन में क्या है, 35, अब देखे, 31 अपोन 35 ये प्रोपर फ्रैक्शन है, प्रोपर फ्रैक्शन क्या होता है, वो फ्रैक्शन जिसमें डिनोमिनेटर जो है, नियूमिरेटर से बढ़ा होता, यहाँ पर देखे, डिनोमिनेटर में 35 है, और नियूमिरेटर म पूर्प्र फ्रैक्शन और अगर देख़े इंप प्रफ्रैक्शन होता तो उसे मिस्स से हम कैसे निकालेंगे अब देखे 11 और 15 ये दोनों वन के अलावा किसी एक ही नंबर से डिवाइट नहीं होते हैं तो इनका LCM कैसे निकलेगा 11 और 15 को मल्टिप्लाई कर देंगे तो देखे 11 और 15 को मल्टिप्लाई करने पर क्या आएगा 165 आएगा तो यानि 11 और 15 का LCM क्या है 165 सो LCM 11 15 is equal to 165 आया तो 11 और 15 का LCM 165 आया तो यहां अपन में हम लिख लेंगे 165 अब देखे यहां दिनॉमिनेटर में क्या है 11 तो 11 से 165 को डिवाइड करेंगे तो 165 को 11 से से स्फा मेंस करा है 5 उपर से 5 न्यच्चों दा रहा है तो 11 15ा 55 तो क्या अब डिवाइड करने पर 15 आया है तो अब 15 से متसे Das में उसे मल्टिप्लाई कर देंगे तो 15 से 9 को κάνे क्या है about 1575 का letter फिर माइनस का साइन अब यहां डिनोमिनेंटर में क्या है फिफ्टीन अब फिफ्टीन से वन हंडर सिक्स्टी फाइव को डिवाइड करेंगे तो देखें वन हंडर सिक्स्टी फाइव को फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा फिफ्टीन वन्जा फिफ्टीन 6 में से 5 माइनस करा 1 उपर से 5 निचे उता रहा 15 वंजा 15 तो क्या आ रहा है देखे 11 आ रहा है डिवाइड करने पर तो अब 11 से numerator में जो 4 है उसे multiply कर देंगे तो क्या आएगा 11 फोर्जा 44 अब 135 में से माइनस करेंगे 44 को तो माइनस करने पर क्या आएगा 91 और अपोन में क्या आए 165 तो क्या आए 91 अपोन 165 अब देखें ये proper fraction है क्योंकि यहाँ पर जो denominator है वो numerator से बढ़ाते यानि ये proper fraction है तो इसे solve करने पर क्या आए 91 अपोन 165 अगर improper fraction आता तो हम उसे mixed fraction में लिखते पर ये तो proper fraction आया है तो solve करने पर आ रहा है 91 अपोन 165 अब फिफ्थ पार्ट देखें दिया गया है 7 अपोन 10 प्लस 2 अपोन 5 प्लस 3 अपोन 2 अब हमें इसे solve करना तो देखें यहाँ denominator मे 10 है यहाँ denominator मे 5 है और यहाँ denominator मे 2 है तो हम क्या करेंगे हम 10, 5 और 2 का LCM निकालेंगे तो देखे 10, 5 और 2 का LCM निकाला तो कैसे निकालेंगे देखे हम वो छोटे सा छोटा नंबर देखेंगे जिससे इन में से कम से कम 2 numbers divide हो जाए तो देखे वो number कौन सा है 2 देखे 2 से 10 भी divide हो रहा है और ये 2 भी divide हो रहा है, तो हम 2 लिखेंगे यहाँ पर, अब 2 से 10 को divide करेंगे, तो क्या आएगा, 2 5s are 10, 5 आया, 5 2 से divide नहीं होता, तो इसे ऐसी लिखेंगे, फिर 2 से 2 को divide करेंगे, तो क्या आएगा, 2 1s are 2 आया, तो क्या आया, 5 5 1, अब फिर हम एक ऐसा number देखेंगे, जिसस से कम से कम इन तीनों में से 2 numbers divide हो जाएं, तो देखें, 5 से यह numbers divide हो जाते हैं, 5 से 5 और 5 divide हो जाएगा, तो देखें, 5 बंजा 5, 5 बंजा 5, और यह 1 ऐसी लिखा, तो LCM of 10, 5 and 2, तो 10, 5 और 2 का LCM क्या आया, क्या करेंगे, 2 और 5 को multiply कर देंगे, 2 into 5, 2 5s are 10, तो क्या आया, 10, 5 और 2 का LCM आ रहा है, 10, तो हम यहाँ अपोन में क्या लिख लेंगे, 10, अब देखें, यहाँ denominator में क्या है, 10, तो 10 से इस 10 को divide करेंगे, कितने पर divide हो रहा है, 10, 1 1 और 10, 1 पर divide हो रहा है, 1 आया, अब 1 से numerator में जो 7 उसे multiply करेंगे, 1 से 7 को multiply करेंगे, 7 और 7, फिर प्लस का sign, अब यहाँ denominator में 5 है, तो 5 से 10 को divide करेंगे, 5 से 10 को, तो कितने पर divide हो रहा है, 5 2s are 10, 2 पर divide हो रहा है, अब 2 से numerator में 2 है, उसे multiply करेंगे, क्या आएगा, 2 2s are 4, फि इतने पर डिवाइड हुआ 25 जा 10 5 पर डिवाइड हुआ अब 5 से नियुमिनेटर में जो 3 है उसे मल्टिप्लाई किजे क्या आएगा 5 3 जा 15 तो क्या आए 7 प्लस 4 प्लस 15 अभी इन तीनों नंबर्स को प्लस किजे प्लस करने पर क्या आएगा 26 और अपन में क्या है 10 अब देखे 26 और 10 ये दोनों नंबर्स जो है 2 से डिवाइड हो रहे है तो इन्हें 2 से डिवाइड करेंगे देखे 2 5 से 10 26 को 2 से डिवाइड करा क्या आया 2 1 सा 2 2 3 सा 6 तो क्या है 13 upon 5 अब देखे 13 upon 5 यह क्या है improper fraction improper fraction में देखे numerator जाए denominator से बढ़ा होता है तो यहाँ numerator में 13 है और यहाँ denominator में 5 है तो numerator denominator से बढ़ा तो यानि यह improper fraction है तो इसे अब हम mixed fraction में लिखेंगे कैसे लिखेंगे 13 को 5 से divide करेंगे तो देखे 13 को 5 से डिवाइड करेंगे क्या आएगा 5 टूजा 10 3 में से 0 माइनस करा क्या आया 3 तो क्या आया 2 and 3 upon 5 तो इसे mixed fraction में कैसे लिखेंगे 2 and 3 upon 5 तो इसे solve करने पर आ रहा है 2 and 3 upon 5 6 पार्ट देखें दिया गहा है 2 and 2 upon 3 plus 3 and 1 upon 2 अब हमें इसे solve करना solve करके बताना है कि क्या आएगा तो देखे सबसे पहले तो हम 2 and 2 upon 3 को solve कर लेंगे यह mixed fraction में दिया गया है तो हम इसे improper fraction में लिखेंगे कैसे लिखेंगे देखें क्या करेंगे देखें 3 से 2 को multiply करेंगे तो क्या आएगा 3, 2 जा 6 अब 6 में जो इन्यूमिरेटर में 2 है उसे add कर देंगे 6 में 2 add करा कितना आया 8 तो कैसे लिखेंगे इसे हम 8 upon में क्या आया 3 तो 8 upon 3 है improper fraction आगा फिर plus का sign अब 3 and 1 upon 2 है यह mixed fraction में दिया गया तो इसे भी पहले हम improper fraction में लिख लेंगे तो क्या करेंगे देखें 2 से 3 को multiply करेंगे क्या आएगा 2, 3 जा 6 आया और 6 में ये 1 add कर देंगे 6 plus 1, 7 और upon में 2 तो क्या आया 7 upon 2 अब देखें यहाँ denominator में 3 है और यहाँ denominator में 2 है तो अब हम 3 or 2 का LCM निकालेंगे तो देखें 3 or 2 का LCM कैसे निकालेंगे अब देखें कोई ऐसा number नहीं है 1 के अलावा जिससे 3 or 2 दोनों ही divide हो जै तो इनका LCM कैसे निकालेंगे 3 or 2 को multiply कर देंगे तो multiply करने पर क्या आएगा 3 to is 6 आया तो 3 or 2 का LCM कैसे आया 6 So LCM of 3 and 2 is equal to 3 or 2 को multiply करा क्या आया 6 तो 3 or 2 का LCM आ रहा है 6 तो यहाँ upon में 6 आ जाएगा अब यहाँ denominator में 3 है तो 3 से 6 को divide करेंगे कितने पर divide हो रहा है 3 to is 6 2 पे divide हुआ अब 2 से numerator मे जो 8 है उसे multiply करेंगे क्या आएगा 8 to is 16 फिर plus का sign अब यहाँ denominator में 2 है तो 2 से 6 को divide करेंगे कितने पे divide हो रहा है 2, 3 is 6 3 पे divide हुआ अब 3 से numerator में जो 7 उसे multiply करेंगे क्या आएगा 7, 3 is 21 अब 16 प्लस 21 इन्हें add कर देंगे 16 और 21 को add करने पर क्या आएगा 37 upon 6 यह improper fraction है क्योंकि यहाँ पे जो numerator है वो denominator से बढ़ा है तो यह improper fraction है तो अब इसे हम mixed fraction में लिखेंगे कैसे लिखेंगे 37 को 6 से divide कर देंगे 37 को 6 से divide करेंगे तो देखे 6, 6 दा 36 7 में से 6 माइनस करा क्या आया 1 तो क्या आया 6 and 1 upon 6 तो इसे mix fraction में हम कैसे लिखेंगे 6 and 1 upon 6 तो इसे solve करने पर आ रहा है 6 and 1 upon 6 अब 7 पार देखें दिया गया 8 and 1 upon 2 माइनस 3 and 5 upon 8 अब हमें इसे solve करना है तो देखे 8 and 1 upon 2 यह mixed fraction दिया गया तो हम पहले इसे improper fraction में लिखेंगे कैसे लिखेंगे देखे 2 से 8 को multiply करेंगे क्या आएगा 8 to the 16 आया 16 में यह 1 plus कर देंगे 16 plus 1 कितना आया 17 और upon में क्या जाएगा 2 तो क्या आया 17 upon 2 फिर माइनस का sign अब 3 and 5 upon 8 यह भी mixed fraction आते इसे improper fraction में लिखेंगे क्या करेंगे 8 से 3 को multiply करेंगे 24 में 5 plus कर देंगे 24 में 5 plus करा कितना आया 29 और upon में क्या आएगा 8 तो क्या आया 17 upon 2 माइनस 29 upon 8 अब यहाँ denominator में 2 है और यहाँ denominator में 8 है तो हम 2 और 8 का LCM निकालेंगे तो अब देखे 2 और 8 का LCM निकालना है तो वो छोटा से छोटा नंबर देखेंगे जिससे 2 और 8 दोनों ही divide हो जाए तो देखे 2 है 2 से ये 2 भी divide हो जाता है और 8 भी divide हो जाता है तो 2 से 2 को divide करेंगे क्या आएगा 2 1s are 2 और 2 से 8 को divide करा क्या आया 2 4s are 8 अब देखे 1 के लावा कोई ऐसा नंबर नहीं है जिससे 1 और 4 ये दोनों ही नंबर divide हो जाए तो हम यहीं पर stop कर देखेंगे तो LCM क्या आया देखें तो देखे LCM of 2 and 8 क्या आया 2 और 4 को multiply कर देखेंगे 2 इंटू 4 2 4s are 8 तो 2 और 8 का LCM आया 8 तो यहां अपोन में क्या आजाएगा 8 अब देखें यहां डिनोमिनेटर में 2 है तो 2 से इस 8 को divide करेंगे कितने पर divide होगा 2 4s are 8 4 पर divide होगा अब 4 से numerator में जो 17 उसे multiply करेंगे 17 4s are 68 फिर minus का sign अब 8 से 8 को divide करेंगे कितने पर divide होगा 8 1 सा 8 1 पर divide होगा तो 1 से 29 को multiply करेंगे 1 से 29 को multiply करेंगे तो क्या आएगा 29 अब 68 माइनस 29 है 68 में से 29 को माइनस करेंगे क्या आएगा 39 और अपोन में 8 अब देखें 39 अपोन 8 यह improper fraction है क्योंकि यहां पर numerator जो है वो denominator से बढ़ा है numerator में 39 और denominator में 8 है को 8 से divide करेंगे तो देखे 39 को 8 से divide करेंगे तो कितने पर divide हो रहा है 8 forza 32 9 में से 2 माइनस करा क्या आया 7 तो mix fraction में इसे हम कैसे लिखेंगे 4 and 7 अपोन 8 4 and 7 अपोन 8 तो इसे solve करने पर आ रहा है 4 and 7 अपोन 8 तो आज इस वीडियो में हमने question number 1 solve करा अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe thank you